तो मोहन भागबत जैसे लोगों को अपने घर में जहाकना चाहिए मोहन भागबत का दामाद मुसलमान है धर्म के नाम पर जो देश लूटने वाले लोग हैं जो देश द्रोही लोग हैं कभी क्या इनका आपने देखा है कि वो अस्पताल की लराई लर रहे है कभी स्कूल कॉ मोहन भागबत किसे हिंदू कहते हैं यह सनातन प्रंपराओं का देश है और सबसे पुराना धर्म हमारा है दूसरी बात कि मोहन भागबत कहते हैं हिंदू कम हो रहे हैं क्यों कम हो रहे हैं आप BMW कार में चलते हैं आप जट पलस सुरक्षा लेते हैं आप अपने लिए नया क समिंशनर हिंदू हैेश्पी हिंदु है कलेक्टर लिए तमाम अधिकारी हिंदू है तो बहम हिंदु के वारे में अगर इस तरीके की बात मोहमण भागबत कहते हैं तो मैं भागबत जैसे लोगों को अपने घर में जहाकना चाहिए मोहन भागबत का दामाद मुसल्मान है उनकी भती जी किसे साधी किया भाजबा में आपने रामलाल को देखा होगा रामलाल का दामाद मुसल्मान है सानवाज उसन किसका दामाद है मुक्तार अबसन की भी किसका दामाद है ये तो मोहन भागबत जी ब बात कहते हैं अरे भाई हिंदुओं के दिवाली चट यह पूरा कार्थिक मैना हिंदुओं के बारते भार के लिए जाना जाता है ऐसे में प्रेनों की शंख्या को कम कर देना और हिंदु यह जो धर्म के मानने वाले लोग हैं उनके लिए नार किये जीवन था लोग जानवरो से बत्तरी सती थी इनसानों की तो वह हिंदु धर्म नहीं दिख रहा था अरे भाई कौन क्यों कर रहे हमें इसकी ज़रूरी है और आपने कहा कि हिंदु धर्म हिंदु सब्द जो है वह गलत सब्द है समझे हम सनातनी हैं हम सबसे पुराने लोग हैं और हमारा जो जितने आ आप सभी धर्मों में देखे होंगे आराधे को कुछ लोगों ने इसको बैपार बना लिया है कि आप उसको गाली दीजे उस धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोग खुस होंगे और वो आपको चंदा देंगे देश में यहीं चल रहा है यह लोग नफरत के सोदागर हैं इनसान के रूप में जनम लिया और उन्होंने कहा भूक सब को लगती है इसलिए उनके रोजी रोटी की बेवस्था होनी चाहिए बिमार सब होते हैं इसके लिए उनके स्वास्त की बेवस्था होनी चाहिए सब को तकलिफें होती है तो उसके लिए कल्यान की बाते होनी चाहि लोग हैं कमिशन खोर लोग हैं यह नफरोती सौधागर लोग हैं यह बिदेशी सक्टियों के हाथ में बिके हुए लोग हैं जो हमारे देश को कमजूर कर रहे हमारा कोई भी धर्म कोई गाजर मुली थोरे नहें देखिए सारी चीजें हैं फिर आप वही बात है आप आईए परहुसरी राम मासीता के लिए रावन का बद्किया लंका तकी यात्रा तेगी क्या नरेंदर मोदी जी जैसे लोग हिंदु धर्म को मानते हैं जिनोंने जसोदा बेन को मांग में शिंदूर भर कर जिसने अगनी के साथ फेरे लिए जिसने साथ बचन निभाए जिसने साथ जनम जीने मरने की किसम काई एक जनम में ही छोड़ दिया वह न बैचारी सुहागन रही न कुमा सब्सक्राइब की बात होती है सनातन धर्म में नरही नाराइन की बात होती है सनातन धर्म में पेर कैसे जिन्दा होगा इसकी वेबस्था है कि हम पेर में जल डालते हैं पेर की पूजा करते हैं जल के जीव कैसे जिन्दा होंगे इसलिए हम जल के जीवों को दाना डालते है बायू मंडल के जीव कैसे जिन्दा रहेंगे इसके लिए हम बायू मंडल के जीव को दाना डालते हैं आप देखते हो येगा कुट्टों को खिलाने की परंपरा है गाई को खिलाने की परंपरा है ऐसे में कोई भी धर्म नफरत की बात नहीं कहता अप आईए इन्यों लोग उस समय हिंदु धर्म के पुरोधा थे मोहन भागबत जैसे लोगों को क्या घर से बाहर में निकलना था जब बहुत बड़ा करोना पेंडामिक हुआ तो लोग गर्बती माताएं बहने हमारे देश की महिलाएं सरकों पर बच्चों को जनम दे रही थी लोग सरकों पर रेल के पट्रियों पर कटकर मर रहे थे लोग पैदल घर नहीं जा पा रहे थे कोई अपने बिमार मा को अपने कंधे पर लाद कर पूने से दर्वंगा तक घर गया कोई बेटिया जिस बेटी को हम पूछते हैं वो 13 साल की बेटी साइकिल पर अपने बिमार पिता को ले कर गया उस समय क्या हिंदु धर्म नहीं दिका क्या मान भागबा जैसे डेस्द्रोईयों को यह नहीं दिखा कि जब हिंदुओं के लास को बिटी में दफनाया गया चील कवें नोच-नोच कर खा रहे थे कुद्टे नोच-नोच कर खा रहे में एक औन्तिम संस्कार है क्या यह हिंदू धर्म का जो अपने आप में एक शभ्वता है और आप ने बुद की चडचा की हम बहुत प्रमशबा की साली है कि हम बिहार से आते हैं भगवान बुद्ध को बोध ग्या में ग्यान प्राप्थ हुआ था भगबान महवीर की जन्मस्थली है बिहार मासीता की जन्मस्थली है बिहार गुरु गुरु गोविन सिंग की जन्मस्थली है बिहार तो हमारी मिट्टी हमारी बिरासत यह सिखाती है सरवधम संभाव की धर्म एक सिखाता है जितने भी आराध्यदेव हुए उन्होंने जब जब मानव सामाज में कुरूतियां जादा फैल गई तो वो उस कुरूतियों को दूर करने के लिए आये जो भगवान के नाम से और अलग-अलग पंथों के नाम से जाने जाते हैं हम सभी धर्मों का शम्मान करते है हम उन चंदा खोरों की तरह नहीं हैं कि हम दूसरे धर्म को नीचा दिखाने की बात कहते कोई भी धर्म नहीं सिखाता है कोई भी धर्म आप बुद्ध के पंसिल के सिधान्त बताओ जब मात्मा बुद्ध से जब पूछा गया तो वो मौन थे वो आलोशना नहीं करने की ब आप सबसे पहले तो बहुत धम है आप समझे धम और धर्म में फर्क समझे जो महात्मा गौतम बुद्ध ने जो दुनिया को संदेश दिये आज इसलिए भारत विश्व गुरू का लाता है आपको पता होना चाहिए और जब जब हमारे प्रधान मंत्री भी विदेश की धर्त पर जाते हैं तो गांधी और बुद्ध की बात कहते हैं जब देश में आते हैं तो गोटसे की बात कहते हैं जातियों का कोई भी जिक्र धर्म में नहीं है समझे जातियां आपस में नफरत के लिए नहीं है जातियां बिल्कुल ये जो लोग हैं जो धार्मिक ठेकेदार हैं जो मुनाफे के लिए काम करते हैं वो ऐसा करते हैं आपने देखा होगा निशाद राज त्याग राज आप जरासंद को क्या कहेंगे वहगवान स्रीकिष्ण के नाना थे आपका हरजाती से कहेंगे ऐसा नहीं होता गुरू सभी का सभी में सब कुछ होता था साधी विवा रि सब्गन नहीं जाना चाहिए मैं सब जो यह इनसान को तकलिफ देती है जो इनसान को इसान से दूर करती है मैं वह मानता हूं कियाavat प्रवुसरे किशन यह साफ और साफ कहा नर्ही नारायन है भूखे को खाना खिला प्यासे को पांप पिलाओ, बीमार का तामिरदारी करो, यही हब सभी धर्म सिखाता है, धर्म सीखिए, धर्म को पढ़िए, आप कुरान भी अगर देखे होंगे, कुरान में 40 गर कोई भूखा नहीं होना चाहिए, कुरान में दारू नहीं पीना चाहिए, हिंदु धर्म में भी दारू नहीं प पढ़िए जो आपके बाप दादा पढ़ते आए हैं हम सभी धर्मों का शम्मान करें जो धर्मों में अच्छाईयां हैं उसका हम तह दिल से उसका स्वागत करें और अपने आच्रन में अपनाएं यहीं चीज़ आप बाइबल पढ़िए आप नास्तिक साथ्र पढ़िए अप्रमाइन परिये अपगीता परिये अंपर कुरान परिये कहीं नं अफरत की बाते नहीं है यह चंद लोग हैं जो इस पर आमधनी कर्थी पात्रा का भी ब्यान सुना होगा भिश्नु के अवतार ही माने जाते हैं अब हम तो उस समय थे नहीं हम तो इस समय हैं हमारे I just say 75 साल हो गए आजादी के ज जातीयों के नाम पर धर्म के नाम पर वैपार करने बाले जो वैपारी हैं कभी क्या constitutional कलम में प्रोग्राम करने से क्या उस जाती का कल्यान होगा आप उस समाज में जाएए वहां लोगों को सिछा कैसे मिले उस school के लिए बात कीजिए college की बात कीजिए अस्पताल की बात कीजिए कभी इन धार्मिक धर्म के नाम पर जो देश लूटने वाले लोग हैं कभी किया इनका अपने देखा है कि वह अस्पताल की लराई लर रहे है आपने नहीं की होगी, आप नहीं पढ़ा ओगा हिंदू धर्म को, यहीं मैं कहीं रहा हूँ, हम जिस धर्म में हैं, हम देखे, हम इसकी भी इजाज़त नहीं देते कि आप इसलाम को गाली दो, बहुत को गाली दो, हिंदू को गाली दो, सिक को गाली दो, आप उसको गाली दो, इसकी इजाज़त मैं नहीं देता, और मैं उन चंदा खोरों में से सामील नहीं हूँ, मैं इ धर्म सिखाता है इसलिए किसी भी धर्म पर नो कॉमेंट शबी धर्म प्यारा है